नमस्कार, अभिवादन प्रिय बच्चों और शिक्षक साथियों, मैं आज आपको आदित्य यादव से मिलवाने वाला हूं। आपके मन में क्वेश्चन आया होगा कि आदित्य यादव कौन है, और आदित्य यादव का फोटो साथ में है हमारे महामहिम के। आदित्य यादव को पिछले वर्ष प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार प्राप्त हुआ था। आदित्य यादव की अगर मैं शॉर्ट में बात करूं तो यह बिटिया उत्तर प्रदेश गोरखपुर की रहने वाली है। जब इनकी उम्र ढाई वर्ष थी तब पता चला आदित्य ना तो बोल सकती है और ना सुन सकती है। इस बालिका ने ना केवल अपनी पढ़ाई की अपितु बैडमिंटन में देश में नाम रोशन किया और बैडमिंटन खेलने के लिए न जाने कितनी प्रतियोगिताएं जीती। उसी वजह से इनको प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार प्राप्त हुआ। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार की मैं आज बात क्यों कर रहा हूं? क्योंकि प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार दो हज़ार पच्चीस के लिए आवेदन निकले हुए हैं। कौन आवेदन कर सकता है, बहुत से क्वेश्चंस आते हैं। जब भी हम बच्चों को देखते हैं प्रधानमंत्री जी के साथ या राष्ट्रपति महोदया जी के साथ, तो निश्चित रूप से मन में आता है कि भाई हमें तो पता ही नहीं चला, हम भी आवेदन कर सकते थे। कौन आवेदन कर सकता है, कैसे आवेदन करेंगे और ये पुरस्कार किन बच्चों को दिया जाता है, उसका क्या प्रोसेस है, आज मैं इसी की चर्चा करने वाला हूं। सबसे पहली बात है कि ये पुरस्कार दिया क्यों जाए, इनके ऊपर बात आती है ना, ये कौन से वो बच्चे होते हैं, है ना, और ये सभी बच्चों की उम्र जो है ना वो पांच वर्ष से अठारह वर्ष के बीच है। तो क्या हमारे हिंदुस्तान में पांच वर्ष से अठारह वर्ष के बीच जो बच्चे हैं वो ये मात्र उन्नीस या पच्चीस या सौ या दो सौ ही हैं? आवेदन करने वालों की संख्या बहुत कम है। क्यों कम है, जबकि ये तो खुला आसमान है? तो मेरा पहला क्वेश्चन कि क्यों दिया जाए? ये उन बच्चों को दिया जाता है जो असाधारण विलक्षण प्रतिभा के धनी होते हैं। ब्रेवरी अवार्ड है बहादुरी का, यानी ऐसा बच्चा का चयन करना है जिस बच्चे ने अपने जीवन का मोह नहीं किया, रिस्क लिया और अपने साथ साथ ना जाने कितनों का जीवन बचाया। बहुत सी ऐसी प्राकृतिक आपदाएं हो जाती हैं, कभी कोई बच्चा साथ के गए हैं, वो बाई चांस नहर में या गंगा जी में नहा रहे, स्नान कर रहे हैं और कोई घटना हो जाए तो कोई बच्चा कूदेगा और वहाँ कर तैरक के निकल जाएगा और जाने कितनों की मदद करेगा। तो ऐसे बच्चों को चिन्हित करना, उनको प्रोत्साहित करना, उनको सम्मान देना कितना अच्छा कार्य है। या एक्सीलेंस अवार्ड भी है, बहादुरी के साथ साथ कुछ ऐसे अवार्ड जैसे इनोवेशन कोई किया हो, कोई ऐसा इनोवेशन किसी भी फील्ड में किया हो जिसका एक पॉजिटिवली इम्पैक्ट गया हो सोसाइटी पर, नेशन पर। सोशल सर्विस यानी हाँ, कोई ऐसा कोई बुराई हमारे आसपास के समाज में है उसको दूर करने में हमने अपना जीवन शुरू कर दिया हो, बालक तो शुरू ही करेगा ना, या बच्चों के लिए या महिलाओं के लिए उनके जो एक तरीके से अधिकार है उनके अपने लड़ाई लड़ी हो, यानी समाज सेवा में हमने कोई ऐसा उत्कृष्ट कार्य किया हो। या एनवायरनमेंट, हम जहाँ रह रहे हैं वहाँ कोई पर्यावरण का इशू था और हमने आपस में और लोगों के सहयोग से कोई ऐसी मुहिम चला दी है किसी बालक ने कि उसका इम्पैक्ट सोसाइटी पर पड़ा, नेशन पर पड़ा और जो उस इशू को हमने सॉल्व कर दिया। या स्पोर्ट्स, जैसे अभी मैंने आ, नाम लिया आदित्य यादव का, दिव्यांग बच्ची थी और स्पोर्ट्स में नाम कमाया राष्ट्र में, विश्व में, है ना। तो ऐसा विलक्षण प्रतिभा के धनी जो बच्चे हैं आर्ट्स एंड कल्चर में, जो हमारा कोई म्यूजिक में है, डांस है, पेंटिंग है, या और भी आर्ट्स एंड कल्चर के डिफरेंट इशू हैं, है ना, या साइंस और टेक्नोलॉजी में कोई ऐसा इशू था जिसको हमने सॉल्व कर दिया नेशनल लेवल पर या इंटरनेशनल लेवल पर। यानी कहने का अर्थ यह है, ये फील्ड है, या तो ब्रेवरी अवार्ड है या इन छह फील्ड में कोई एक्सीलेंस हमारा रहा हो तब हम आवेदन कर सकते हैं। अब ये क्वेश्चन आता है साथ में कि क्यों मिलेगा, ये तो समझ में आ गया, पर बहुत से बच्चे होंगे ना ऐसे तो हमारे क्षेत्र में, उनको चिन्हित करना पड़ेगा कि इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस तक जिस बालक या बालिका की उम्र पांच वर्ष से ज्यादा है और अठारह वर्ष से कम है वो बच्चा अप्लाई कर सकता है। इसमें एज लिमिट के साथ साथ जो ये पीछे मैंने बताया कि सोशल सर्विस है या गेम्स हैं, जो भी आपने उपलब्धि पाई है, गणना में केवल उनको ही सम्मिलित किया जाएगा जो पिछले दो वर्षों में हुई हैं, यानी कि इकतीस जुलाई दो हज़ार बाईस से इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस की बीच की कोई घटना अगर है, आपने कोई बहादुरी का कार्य किया है, आपने कोई उत्कृष्ट समाज सेवा का कार्य किया है, आपने कोई इनोवेशन किया है, है ना, या आपने साइंस एंड टेक्नोलॉजी के फील्ड में कोई कार्य किया है, या आपने अपने कल्चर को बचाने के लिए कोई कार्य किया है, कल्चर को बढ़ाने के लिए कोई विशेष कार्य किया है पिछले दो वर्षों में, तो आइए आपका स्वागत है, आप आवेदन कर सकते हैं। अब क्वेश्चन आता है कैसे प्राप्त होगा, अब कैसे हम शुरुआत करेंगे, कैसे प्राप्त होगा। इसके लिए हमें पोर्टल पर जाना होगा awards dot G O V dot in. कैसे प्राप्त होगा, हम कहां से शुरुआत करें, इसके लिए हमें एक गवर्नमेंट पोर्टल पर जाना होगा। हमें एक वेबसाइट ओपन करनी होगी awards dot G O V dot in. Click करेंगे, स्क्रॉल करेंगे और हमें मिल जाएगा प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार का पोर्टल।
क्लिक करने के बाद ये यहाँ से हम रजिस्टर कर पाएंगे, लॉगिन कर पाएंगे। पहले रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, इसके लिए मैं दूसरी वीडियो में आपसे चर्चा करूंगा। आज तो मैं केवल पुरस्कार के लिए आपसे कहने आया हूं कि आप पुरस्कार के लिए तैयार हो जाइए, आप आवेदन करने के लिए तैयार हो जाइए, है ना। अब आप देखेंगे एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस से आवेदन शुरू हुए हैं और इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस तक आप आवेदन कर सकते हैं। डिफरेंट सूचनाएं, पात्रता क्या होगी वो आप कर पाएंगे। एक पुरस्कार प्राप्त करने वालों की संख्या पच्चीस निर्धारित है, पर यह नेशनल कमेटी पर भी छोड़ा है। अगर बच्चे ज़्यादा अच्छे प्राप्त हुए तो ज़्यादा पुरस्कार और कम हुए तो कम पुरस्कार। बच्चे तो सब अच्छे होते हैं, पर वो डिपेंड करता है हमारा क्राइटेरिया क्या है। इसमें एक खूबी और अच्छी है, जिसमें बहुत अच्छी खूबी इस भारत सरकार और विशेष रूप से कहूँ तो मोदी सरकार की मानता हूँ कि एक आवेदन, हम अपना आवेदन खुद कर सकते हैं। अधिकतर के मुंह से मैं भी सुनता था कि कभी कभी कहा जाता है पुरस्कार के लिए भी खुद कहना पड़ेगा, हमने कार्य किया तो अपने आप ही पुरस्कार मिलना चाहिए। बिल्कुल ठीक बात, परंतु आपने कोई कार्य उत्तर प्रदेश में किसी एक गांव में बहुत श्रेष्ठ कार्य आप कर रहे हैं, उसको बताने की जिम्मेदारी किसकी है? या तो हम अपना कार्य खुद बताएं, उसके साक्ष्य भी देने पड़ेंगे, भाई प्रूफ तो देने पड़ेंगे ना, और या हमें क्या करना पड़ेगा, हमारा डिपार्टमेंट बताए भाई मेरे विद्यालय के किसी बच्चे ने असाधारण प्रतिभा का धनी है, वो बहुत अच्छा सोसाइटी के लिए कार्य कर रहा है, एक बहुत बड़ा यहाँ एनवायरनमेंट का इशू था उसने उसे सॉल्व कर दिया, या उसने कोई नवाचार इनोवेशन कर दिया नया, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में उसने एक ऐसा उपकरण बना दिया जो जिसमें सोसाइटी के लोगों को बहुत फायदा होगा, तो उसको मैं खुद उसका आवेदन करा सकता हूँ अपने विभाग के द्वारा। मेरा स्टेट बोर्ड का स्कूल है तो अपने स्टेट बोर्ड के द्वारा मैं करा सकता हूँ, यानी हमें उसे बच्चे को करने की जरूरत नहीं है। यानी कि कौन नामांकित कर सकता है, बच्चा खुद तो नामांकित कर ही सकता है, उसका गार्जियन कर ही सकता है, टीचर कर सकता है, पर साथ ही साथ स्टेट गवर्नमेंट कर सकती है, है ना। साथ ही साथ डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर्स, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट कर सकते हैं और पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस कर सकते हैं, all central and state school boards कर सकते हैं, जिससे मैं यू पी बोर्ड की बात कर रहा हूं, केंद्रीय विद्यालय संगठन कर सकते हैं, नवोदय विद्यालय संगठन कर सकते हैं। तो ये सब डिपार्टमेंट्स हैं जो नॉमिनेट बच्चे को कर सकते हैं। अब बताइए, जिला मुजफ्फरनगर की अगर बात करूं और किसी बच्चे ने बहुत बहादुरी का कार्य किया तो उस बहादुरी के चर्चे तो आसपास होंगे ना, खुशबू को कौन रोक सकता है फैलने से। तो उस बच्चे की चर्चा तो आज न्यूज़पेपर में भी होगी, क्षेत्र में भी होगी, डी एम सर तक निश्चित रूप से जाएगी अगर कोई असाधारण कार्य होगा तो। तो डी एम सर खुद ही संज्ञान लेंगे, भाई मेरे जिले का सम्मान की बात है, भाई उत्तर प्रदेश का कोई बच्चा गया तो हमारे लिए भी सम्मान की बात है ना कि हमारा बच्चा राष्ट्रपति महोदय जी से मिलकर आया, सम्मान प्राप्त करके आया, तो हम नामांकित करा सकते हैं, है ना। तो बहुत ईजी है। आज मैं आपसे बात करने आया हूं कि अभी से हम क्या तैयारी करें।
जितनी भी आपने पिछली दो वर्षों में कोई कार्य किया है असाधारण, उससे संबंधित फोटोज, उससे संबंधित वीडियोज को कलेक्ट कर लें, एक जगह संग्रह कर लें। अपनी आईडी, आपका आधार कार्ड लगेगा, एक मोबाइल नंबर लगेगा, उन सबको जब पोर्टल पर जाकर आप रजिस्ट्रेशन करेंगे तो इन्हीं चीज़ों की ज़रूरत होने वाली है। आपका आधार कार्ड, आपका एज प्रूफ, क्योंकि एज आपकी पाँच वर्ष और अट्ठारह वर्ष के बीच हो, एज प्रूफ देना होगा। आधार कार्ड होगा या कोई दूसरा प्रूफ भी आप दे सकते हैं, आपने कॉलेज का डॉक्यूमेंट्स लगा सकते हैं। साथ ही साथ जो आपने कार्य किया, जो आप कर रहे हैं, उससे संबंधित फोटोज होंगे। उन फोटोज के अलावा जो संबंधित वीडियोज होंगी, ऐसा तो हो नहीं सकता कि आपने कोई कार्य किया हो उसकी वीडियोज ना हो। तत्काल कोई बहादुरी का कार्य किया है, कोई बचाने आप कूद गए किसी नदी में, उस समय की वीडियो नहीं होंगी, परंतु उसके बाद की वीडियोस तो होंगी, लोगों के विचार तो होंगे, बाद में कोई ना कोई सोशल मीडिया पे तो कहीं ना कहीं हाईलाइट हुआ होगा कुछ ना कुछ, तो उससे संबंधित वीडियोज ले लें। आ, आप दस वीडियोज भी अपलोड कर सकते हैं। साथ में न्यूज़पेपर की कटिंग आपको अपलोड करनी होगी, भाई कोई ना कोई तो प्रूफ देना होगा ना। आपने खाली कह दिया कि मैं समाज सेवा कर रहा हूँ, मैंने ऐसे ऐसे लोगों के जीवन का स्तर में वृद्धि कर दी, सुधार दिया, ऐसा कहने से तो काम नहीं चलने का, उसके बारे में प्रूफ तो देना ही होगा। तो ये सब आप तैयारी करके रखें। अब आपके मन में क्वेश्चन आता है कि मैं मिलेगा क्या और मिलेगा कब? भाई मिलेगा क्या? अब इस फोटो को देखने के बाद भी अगर कोई कुछ कहता है कि मुझे मिलेगा क्या, तो उसका तो कोई उसका कोई क्या कर सकता है। महामहिम हमारे देश की प्रथम नागरिक के साथ आप बैठकर फोटो खिंचा रहे हैं, उनसे आप मेडल प्राप्त कर रहे हैं, उनसे आप पदक प्राप्त कर रहे हैं, मेरे ख्याल से जीवन की सबसे एक ऐतिहासिक पल होंगे, है ना। और साथ ही इस वर्ष मैं खुद साक्षी था गणतंत्र दिवस की परेड में, उन्हें गणतंत्र दिवस की परेड में बच्चों को सम्मिलित होने का मौका मिला था। वो बच्चे बड़ी शान से एक शानदार सवारी में बैठकर जा रहे थे, मैंने खुद उन्हें देखा और आपने भी टीवी पर सबने उनको देखा होगा, और वो शान से जाकर निकल रहे थे। तो इससे ज़्यादा आपको क्या चाहिए? आपको मेडल प्राप्त होगा, पदक प्राप्त होगा और एक ऐसी लिस्ट में आप शामिल हो जाएंगे जो आपके लिए जीवन में स्मरणीय पल होंगे। इसी बात को मैं कहना चाहूँगा लास्ट में अपने सभी शिक्षक साथियों से कि अधिक से अधिक बच्चों को चिन्हित करें और जो भी बच्चा आप समझते हैं, किसी का भी कार्य छोटा या बड़ा नहीं होता, आप छोटे छोटे कार्य जिस बच्चे ने किए हैं या बड़े कार्य किए हैं उनको चिन्हित कर आवेदन कराएं। आज नहीं तो अगले वर्ष, उससे नहीं तो उससे अगले वर्ष बच्चे का नाम निश्चित रूप से सफल होगा और अगर बच्चा असाधारण होगा तो इसी वर्ष होगा। हमारे प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में माध्यमिक शिक्षा विभाग के डायरेक्टर महोदय ने भी एक असाधारण पहल की है।
उन्होंने एक आदेश निर्गत किया है कि प्रत्येक जिले में डी एस सर के निर्देशन में हेल्प डेस्क बनाई जाए, जिससे प्रत्येक जिले से नामांकन हो सके, कोई बच्चा ना छूटे, नामांकन की संख्या बढ़े और उन बच्चों को अगर पोर्टल पर अपना आवेदन करने में कोई समस्या आती है तब वह हेल्प डेस्क उनकी मदद करेगी। एक नोडल बनाए गए हैं। और मैं आप सभी से भी निवेदन करना चाहता हूं, यदि किसी शिक्षक को या किसी बालक को आवेदन करने में कोई समस्या आती है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें, उनकी समस्या का हल करने का प्रयास जरूर करूंगा। और एक जल्दी ही एक आपको एक वीडियो और अपलोड करूंगा जिसमें आपको प्रोसेस के बारे में बताया जाएगा कि आप किस प्रकार आवेदन कर सकते हैं। हमारे शिक्षक साथी अधिक से अधिक नामांकन कराएंगे। इन्हीं शब्दों के साथ जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।